नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो आज इस हालत में रिव्यू करना पड़ रहा है कि क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और ख़ास चीज़ आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, वो है ऑल्ट बालाजी में रिलीज़ हुई एक नई वेब सीरीज़ जिसका नाम है हिस्टोरी। और जैसे कि आप सब जानते हो कि ऑल्ट बालाजी को पहले से एक ऐसा तकमा लग चुका है कि ऑल्ट बालाजी में वही कुछ घिसी-पिटी जो अपने सारे सोप ओपेराज है उसी को ही दिखाया जाता है, कोई अच्छा खास कोई वेब सीरीज़ ऑल्ट बालाजी लाती नहीं है। लेकिन शायद आपका गेस या एजम्पशन जो है इस बार वो सही नहीं बैठने वाला है, क्योंकि ऐसा ही एक बहुत ही अनोखा और स्पेशल वेब सीरीज़ जो है वो ऑल्ट बालाजी में रिलीज़ हो चुकी है। तो ये जो वेब सीरीज़ है हिस्टोरी, इसका जो डायरेक्टर है, निर्माता है, उनका नाम है Prashant Baghia. और जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये एक एड फिल्म डायरेक्टर है और काफ़ी दिनों से ही इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए हैं एज एन एक्टर एंड बहुत सारा चीज़ों में। तो आ, उनसे एक ख़ास चीज़ जो है आज निकली है और ये ऐसा एक वेब सीरीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा एक सेंसिटिव सब्जेक्ट के ऊपर बनाया गई है, जिसको हम लोग सभी जानते हैं, जो एल जी बी टी जो होता है ना, मतलब आ, आपका जो माइनॉरिटीज़ या फिर जो कम्युनिटीज़ है, सो वही कम्युनिटीज़ को आ, वही कम्युनिटीज़ का एक कहानी है और जो बहुत ही एक सेंसुअल और बहुत ही एक सेंसिटिव टॉपिक्स के ऊपर है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जितने भी कलाकार हैं जिसने यहाँ पे आ, काम किया है, या फिर कहानी का पॉजिटिव साइड कौन सा रहा, वेब सीरीज़ का नेगेटिव साइड कौन सा रहा। तो पहले पहले बात करेंगे इसके जो कास्टिंग है। कास्टिंग में आपको पहले जो दिखेंगे Satyadeep Mishra जी है जो लीड कैरेक्टर में यहाँ पे कुणाल जो कैरेक्टर वो प्ले कर रहे हैं। उसी के साथ जो है मृणाल दत्त है जो आ, आपका दूसरा एक कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, जिन दोनों के बीच एक्चुअली ये रिलेशन जो है वो दिखाया जाता है। और कुणाल का वाइफ का कैरेक्टर यहाँ पे जो प्ले कर रही है वो है प्रियमणि। जैसे प्रियमणि को आप सभी जानते हो, साउथ के बहुत ही मशहूर कलाकार है और फिलहाल जो है फैमिली मैन के बाद उनका तो एक वेब प्लेटफॉर्म में अलग ही एक बोल सकते हो उनका एक बेस बना है, फ़ैन बेस बना है। और अपना चेन्नई एक्सप्रेस में भी आपने उन, उनको देखा था वन टू थ्री फोर में गाने में शाहरुख खान के साथ डांस करते हुए, तो काफ़ी फेमस चेहरे हैं। तो उनको लेके ये पर्टिकुलर वेब सीरीज़ बनाया गया है और काफ़ी सारे ऐसे सपोर्टिंग कास्ट है जो भी अच्छा इसमें काम की है। तो जो भी है, अब रुक करते हैं थोड़ा कहानी के ऊपर और बात करेंगे पॉजिटिव चीज़ के ऊपर। तो पॉजिटिव चीज़ जो है इस कहानी में वो है कि इस कहानी के अंदर में बहुत एक अच्छा एक अंडरटोन मैसेज, दो अच्छा ऐसे अंडरटोन मैसेज जो है वो दिया गया है। तो पहला जो है वो है कि हर इंसान को एक अपना प्रेफरेंस होती है और वो प्रेफरेंस को जो है वो रिस्पेक्ट देना चाहिए। तो ये चीज़ जो है एलजीबीटी कम्युनिटी जो है उनको, उनका जो प्रेफरेंस, उनका जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन या प्रेफरेंस है, उनको बाकी लोग, आम आदमी कैसे उनको प्रेफरेंस देते हैं और कैसे उनको आम आदमी ना सोच के दूसरा आदमी नहीं क्यों नहीं सोचना चाहिए, वो चीज़ के ऊपर बहुत अच्छा चीज़ दिखाया गया है। और दूसरा चीज़ जो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट जो बताया गया है कि किसी का हाथ थाम लेना तो बहुत आ, आसान होता है, लेकिन वो थामे हुए जो हाथ है उसको लेके पूरा ज़िंदगी उसको चल, एक साथ चलना वो काफ़ी कठिन है। ये चीज़ को बहुत अच्छा तरीके से इसमें इस्टेब्लिश किया गया है। तो बेसिकली जो मतलब प्रेजेंटेशन ऑफ the स्टोरी है, जो मतलब पॉइंट्स है, वो पॉइंट्स, वो मुद्दा काफ़ी स्ट्रॉन्ग रखा गया है। परिमनी और प्रियमनी और अपना Satyadeep Mishra का जो मतलब जो कॉम्बिनेशन है, वो हस्बैंड वाइफ का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी अच्छा बैठा है, काफ़ी अच्छे तरीके से उन दोनों ने जो है यहाँ पे किरदार अपना प्ले किया है और सपोर्टिंग कास्ट भी काफ़ी अच्छा इसमें काम किया है और कहानी में वैसे ही बहुत दम था। और सबसे बड़ी बात है कि एक ऐसा मतलब बोल सकते हो ऐसा एक टैबू सब्जेक्ट के ऊपर आप काम कर रहे हो, लेकिन कभी आपको देख के वो लगेगा नहीं कि आपको वो जो है ना मतलब अरे ये सब नहीं देखना है मेरे को, आपको उस टाइप का फीलिंग जो है वो फीलिंग आपको आएगा नहीं। अब ये तो रहा अच्छी बात क्या है वेब सीरीज़ के बारे में, लेकिन इसमें दो चार पॉइंट मुझे गलत भी लगा है। जैसे कि पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो पूरा जो वेब सीरीज़ का जो कॉस्ट्यूम है वो कॉस्ट्यूम ऐसा है कि आपको हर सीन में लगेंगे कि ये लोग पार्टीज़ कर रहे हैं। तो जैसे ड्रेसिंग या फिर कॉस्ट्यूम यूज़ किया गया है वो काफ़ी रिच और बोल सकते हो एक्सक्लूसिव है, जो नॉर्मली हम लोग पार्टीज़ में पहनते हैं। तो ये लोग पूरा दिन वही पहन के रहते हैं। इवन एक हॉस्पिटल का सीन है जहाँ पे अस्पताल में किसी को देखने के लिए कोई आ रहा है तो वो भी वैसा ड्रेस पहन के अस्पताल में आ रही है। या फिर स्विमिंग पूल के बगल में एक जगह पोर्शन है जहाँ पे बैठ के ये लोग सुबह ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, वहाँ पे भी लोग पार्टी वेयर पहन के बैठे हुए हैं। तो ये चीज़ थोड़ा बहुत खटकता है। इवन एक आखिर में एक सीन में जहाँ पे एक ब्लड स्टेन स्ट्रेन लग जाता है शर्ट के ऊपर, वाइट शर्ट के ऊपर, वो भी काफ़ी फेक और मतलब आपको नकली या फर्जी आपको देख के वो लगेगा। तो रियलिटी के साथ इसका दूर दूर कोई संपर्क नहीं है। दूसरा चीज़ जो मैं बोलना चाहूँगा कि देखिए ये जो कहानी है, इस कहानी पे अंदर में बहुत सारा सब प्लॉट्स हैं। तो उस सब प्लॉट्स में अंदर में एक जगह जो है जहाँ पे जुवेनाइल सेक्स को दिखाया जाता है। एक 16 साल का एक लड़का है जिसको मर्द बनाने की कोशिश में उसका जो मतलब पापा है, मतलब उनका जो फादर है वो लड़के को भेजता है मतलब एक प्रोस्टिट्यूट के पास। तो वो चीज़ मुझे थोड़ा ऑड लगा, जो और एक भी कारण है जो इस फिल्म को, ये पर्टिकुलर सीरीज़ को आप फैमिली के साथ बैठ के या फिर बच्चों के साथ बैठ के नहीं देखने पाने पाने का और एक बड़ा कारण ये चीज़ है जिसमें आप जिसमें ये सब चीज़ खुल्लम खुल्ला बात करते हुए दिखाया जाता है, खुल्लम खुल्ला ये चीज़ समझाया जाता है। लेकिन शायद हमारे ऑडियंस अभी भी उस जगह पे पहुंचा नहीं है जहाँ पे इसको एक्सेप्ट करे, तो इसको अवॉइड किया जा सकता था, लेकिन फिर भी डायरेक्टर ने इसको ठीक समझा। लेकिन मेरे हिसाब से ये अगर कहानी में नहीं भी होता ये सब प्लॉट तो उतना खास कोई इंपॉर्टेंस या दूसरा कुछ आने वाला नहीं था, कुछ इम्पैक्ट इतना बड़ा कुछ होने वाला नहीं था। और एक चीज़ जो बताएंगे कि इसका जो रन टाइम है ये चार घंटे का रन टाइम है। तो पहली बात तो ये है कि मैं ऑल्ट बालाजी का कोई भी content, this is the first time मैंने एक साथ बैठ के चार घंटा मैंने ख़त्म किया, तो आप समझ ही पा रहे हो कि आ, कितना खास हो सकता है ये। लेकिन फिर भी कहना चाहूँगा कि इसका जो रन टाइम है मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। इसमें अगर थोड़ा सा एडिट करके मान लीजिए इसको तीन सवा तीन घंटा या ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन घंटा का अगर होता तो उतना फ़र्क कोई आने वाला नहीं था। कुछ कुछ सीक्वेंस है, कुछ कुछ सीन्स है जिसको थोड़ा बहुत स्ट्रेच किया गया है। तो दोस्तों यही मेरा था analysis of this particular web series called His story. अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, मैं पहली बार आपको बोल रहा हूँ, ऑल्ट बालाजी का कोई चीज़ जो अच्छा बनाए तो आप इसको ज़रूर देख सकते हो। ये डेफिनेटली वन टाइम वॉच तो है ही, आप डेफिनेटली इसको समय लेके देख सकते हो। और फैमिली के साथ शायद ना देख पाए, बच्चों के साथ शायद ना देख पाए, लेकिन देखना ज़रूरी है। तो दोस्तों अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। और मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।